आई सुबा यहां नौ बजे की करीब महमेद शफी सनाफ इलमदीब जो प्याकल सु टकानी पंचायत का रहने वाला था पासी द्रावशला के आंदर सुबा एक दुख बरी यहां पे इनके मकान में आग लग गई जो की शायद सुनने में आया है कि शाट सरकट की वज़ा से ह तो यह बहुतीक गरीबंदा था इस व्हे अपना कैम करता था मेंसन का काम करता था पूरी जिनदगी इसने अंज पूरा पैसा जितना भी कमाता था इस मेकान के अंदर लगा था जो की आज सुबह सुबही हाध् credya का शिकार हो गया एा बड़े अप्सूस की बात है को आई administration से गुजारिश है एक को यहां पर आगर आज फायर वेंगेट सर्विस होती फायर वेंगेट का कोई रवशला के अंदर कोई प्रोग्राम होता यहां पे कोई सर्विस होती तो शायद जहां मिज़्दीग था रोड तूंकि रोड जो है तक्रेमां सब्सक्राइब को यहां से जो है मकान को आग पोचाती यह क्या करते हैं पाली पहुंच जाता और इतना नुक्सान नहीं हुआ पड़ी बर्किस्वती की बात है कि हां पाहर सर्विस की कोई सिवदा नहीं है यहां पूरे सुरूर के अंदर जब भी कोई इस्ट होता है तो मका आग को बुझाते हैं आज भी सुबह सुबह जब यह खाबर यूंइ फेली तो तमाम अलाके के लोग आए और उन्होंने जो है यहां पर आग बुझाई का काम किया हिमत से इन्होंने आग बुझाई और इस वाकर जो है एक दो चात्रा नुक्सान तो हो गया लेकिन तीसरा फर्स्ट फलावर जो था इसको बचा लिया है फर्स्ट फलावर को जह हुए बँत ज्यादा नुक्सान हो आ इसके अंदर जितनी भी उमर भर की झाईदात इन लोग उने ज qualcी पूरी की पूरी जलकर भाट सरह हो की वोड़ा नुक्सान हो गया है नमारी गुझारश है DC साब से सैसी इडिमिस्टेशन से इसका फॉरन महाउधा दिया जाए एखोरन यहाँ पर टीम को बेजा जाए, हटवारी को बेजा जाए, तैसिदार साब को बेजा जाए ताकि इसको घुतां के जो है इसको फॉरन DC साब से मेरी गुजारिश है, इनके पास बरतन भी निकालन में से या किसी और तरीके से इनको फॉर्म मदद की जाए और उसके बाद जो इनको महुज़ा दिया जाए बहुत बड़ा मकान था शायद 25-30 का अभी तक पुरी जिमगी में आइस्ता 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 खंच कर दे करते हैं जब से प्यदा होए हैं तमसे इनने मकान का काम शुरू किया है और आज अभी भी मकूल मंजित के मकान नहीं पहुंचा था कि उससे पहले जल गया